बचपन में एक बात सीखी थी कि दोस्त बनाओ, कम बनाओ, पर ऐसे बनाओ जो आपके दुख सुख में खड़े रहे, ना कि आपके दुख में चार लोगों के सामने मजाक बनाए और आपके सुख में मुंह चढ़ाकर अलग से खड़े हो जाएं। नमस्ते, मैं हूं नताशा, स्वागत है आपका Niku Family vlogs में। बात करने जा रही हूँ एक ऐसे क्रिएटर के नाम की जो दोस्त के नाम पे ना कि बहुत बड़ा धब्बा है, बल्कि इस लेडी ने जब भी इसके दोस्तों के साथ में कोई प्रॉब्लम होती है तो उनको बुनाने में कोई कमी नहीं छोड़ी। ये वही लेडी है जो दूसरों की शादी पे इतना ज़्यादा उदास हो जाती है, इतना ज़्यादा पागल हो जाती है कि अपना चरित्र चित्रण वहाँ पे दिखाना शुरू कर देती है, अपना दोगलापन दिखाना शुरू कर देती है। एक तरफ तो दोस्त के लिए अच्छा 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 खुशी जाहिर करके और दूसरी तरफ वहीं मेरी शादी नहीं हो रही है, मेरी ये नहीं हो रही है, मेरी वो नहीं हो रही है। इनके लिए दूसरी शादी ना हो गई, हवा हो गई। ये वही क्रिएटर है जो दूसरी शादी के लिए इतनी ज़्यादा बेताब है कि हर तीसरे दिन इसके लिए नए लड़कों के रिश्ते आते हैं, जो इसका कहना है पता नहीं वो कौन से रिश्ते हैं। कभी इसे शगुन दे के जाता है, कभी खुद दे के जाता है। ये वही औरत है जो शगुन का चूड़ा देख के बार बार रोने का ड्रामा करती है और ये वही औरत है जो लगभग एक महीना भी नहीं बीता चूड़ा को पहन के डांस कर रही थी। जो औरत वो चूड़ा जो होता है उसकी कीमत नहीं पहचान सकती, वो औरत उस चूड़े को पहन के डांस कर रही थी कि मेरी शादी होने वाली है। हाथों में एक अजीब सी तरीके की मेहंदी लगा के नाच रही थी कि मैंने मेहंदी लगा ली, अब मेरी शादी होने वाली है, मेरे शगुन का चूड़ा आ गया है। ऐसा कौन सा ससुराल वाला होगा जो पहले ही चूड़ा दे देता है। खैर, इसको कीमत नहीं है, एक ससुरा एक जो सुहागन की चीज़ें हैं उसकी इसको कीमत नहीं है और इसकी इसको वो भी कीमत नहीं है कि अगर कोई औरत अपनी दूसरी लाइफ शुरू कर रही है वो खुश रह ले, या फिर जो कि भी अपनी लाइफ में खुश है, ये किसी को खुश देखकर खुश नहीं है। जी हाँ, मैं बात करने जा रही हूँ निधि के बारे में। अभी इसके लिए दूसरी वीडियो आने वाली थी मेरी, जो कि मैंने कल बनाई थी, कल यानी कि सत्रह तारीख को बनाई थी और आज है अट्ठारह तारीख। कल का दिन बहुत ज़्यादा अजीब था क्योंकि कल मैंने लाइव देखी लक्ष्मी की लाइव। उससे पहले मैं बता दूं आपको कि क्योंकि लक्ष्मी बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है और मैं उनके चैनल को बहुत अच्छी तरीके से फॉलो नहीं करती थी, इस वजह से मेरे पास में उनका नोटिफिकेशन नहीं आया कि उनके साथ में क्या चल रहा है। लेकिन मेरे पास में निधि का नोटिफिकेशन आया क्योंकि ये इसकी मैं वीडियोस देखती हूँ किस लिए, reaction के लिए। और जब इसके सामने आते हैं, अब मैंने इसके ऊपर reaction देना भी बंद कर दिया था, लेकिन मैंने इसके लिए एक वीडियो बनाई हुई थी जो सत्रह तारीख को बनाई थी, पहले ही बना ली थी, वो मैं डालने वाली थी, लेकिन अब मैं उसको शाम को डालूंगी। वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है देखना किस तरीके से ये एक दूसरी औरत के नाम को यूज़ कर रही है सिर्फ अपना फ़ायदे के लिए। ये औरत, इसने क्या किया, इसकी लाइव चल रही थी जिसमें लक्ष्मी के बारे में बात करी थी। मैंने सिर्फ इतना सुना था कि आप समझ सकते हैं ना, आप समझ सकते हैं ना, आप समझ सकते हैं ना कि वो वो जो है, वो वो जो उसके पति को किसी ने ये बोल दिया हो या किसी औरत को या आदमी को ये बोल दिया हो कि वो बच्चा नहीं कर सकता और अचानक से ऐसा बच्चा हो जाए तो वो तो आप समझ सकते हो ना, प्रेग्नेंट है, है वो और बच्चा हो जाए तो किस तरीके से बच्चा, तो आदमी क्या उसको समझेगा, क्या उसको समझेगा। तो मैं उस वक्त समझ गई कि भाई ये लक्ष्मी की बात कर रही है। और क्योंकि मुझे पता था अभी कंचन के साथ जो पंगा हुआ था उसमें बहुत कुछ चीजें खुल के सामने आई थी, तो मुझे पता था कि लक्ष्मी के बारे में बात कर रही। ये चीज़ मेरे लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है बच्चे के टॉपिक को लेके, और इसी वजह से मैं हमेशा दीवा को सपोर्ट करती हूँ क्योंकि उनके ऊपर भी इस तरीके की उंगलियां उठती है। हालांकि उन्होंने उन उंगलियों को काफ़ी अच्छी तरीके से तोड़ा है, भाई मुझे नहीं करना, तुम्हें करना है तो करो, ठीक है। लेकिन इस वजह से मुझे मुझे बहुत ज़्यादा इस चीज़ का, क्योंकि मैं उस चीज़ से गुजर रही हूँ तो मैं बहुत सारी चीज़ें झेलती हूँ जिसको मैं नहीं जिक्र करती यूट्यूब पे या फिर कहीं पर भी। लेकिन अगर मैं मैं बताने लग जाऊँ, मुझे पता है कि बहुत ज़्यादा लोग इस चीज़ से इंस्पायर होंगे कि किस तरीके से आप होते झेलते हैं वो सब चीज़ें। लेकिन मैं नहीं चाहती कि अभी जब तक मेरे पास में कुछ अच्छा नहीं है मैं किस तरीके से किसी को मोटिवेट करूँ या कुछ करूँ। लेकिन इतना है लाइफ में प्रॉब्लम्स है जो आती जाती रहती है, ये भी एक प्रॉब्लम है। और इसको आपको अगर हंस के अपने लाइफ पार्टनर के साथ में अगर आप शेयर करके या फिर किसी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं तो करो, क्योंकि माँ ना बनना एक बहुत मतलब बहुत बुरा लगता है उस चीज़ को सोचकर, लेकिन माँ बनना जितना ज़्यादा अच्छा लगता है उससे उससे कहीं ज़्यादा ना बनना बुरा लगता है। तो आप समझ सकते हो कि एक, एक इंसान जब उस चीज़ से गुजरता है, उस उस दौर से गुजरता है, वो कितने मेंटली डिस्टर्ब होता है। तो हम लोग लक्ष्मी को उसी नज़रों से देख रहे थे कि भाई वो भी परेशान, इसलिए मैं तो उसी नज़रों से देख रही थी कि जो मेरे साथ में हो रहा है वही उसके साथ में हो रहा है। हालांकि भाई मैं ऐसा नहीं कहूंगी कि भाई मेरे मेरे हस्बैंड को कुछ दिक्कत है या मुझे कुछ दिक्कत है, मैं उन चीज़ों को नहीं कहूंगी यहाँ पे। बट यहाँ सिर्फ एक पॉइंट लेके आ रहे हैं कि भाई वो उनको दिक्कत आ रही थी प्रेगनेंसी कंसीव करने में, सेम मुझे भी आ रही है। तो इस तरीके से इंसान कनेक्ट हो जाता है दूसरे इंसान से। चलिए, तो उस वजह से मैं वहां पे लक्ष्मी की लाइफ वहां पर गई। उस वक्त लाइफ चल खत्म हो चुकी थी। मैंने वो लाइव देखी शुरू से करके, मैंने निधि की लाइव नहीं देखी, शुरू से करके देखी। तो उसमें बहुत सारी चीजें समझ में आई कि वो प्रेग्नेंट है, फिलहाल उनका जो तीसरा महीना है वो भी चलेगा कुछ टाइम में, अभी तीसरा महीना नहीं चला। जब तक फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है यानी कि थ्री मंथ नहीं होता, बहुत ज़्यादा जो है प्रॉब्लम का सामना लोगों को करना पड़ सकता है। ऊपर से उनको जो प्रॉब्लम हो रही है यानी कि उनको ब्लीडिंग की प्रॉब्लम हो रही है, बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है।
मेरे किसी रिलेटिव को ऐसी प्रॉब्लम हुई थी जो कि जब फर्स्ट मंथ के थोड़े दिन बाद ही शुरू हो गई थी, तो डॉक्टर ने फुली बेड रेस्ट बता दिया था। लेटना भी था इंसान को, तो पैर ऊपर करके लेटना था। उसके बाद में बेड रेस्ट के बाद में ना काम करना, इतना कि आटा गूंदने तक को डॉक्टर मना कर देता क्योंकि इसमें हिलना पड़ता है, उसके लिए मना कर देता है। इंसान वैसे ही टेंशन में रहता है कि कहीं कुछ हो ना जाए, ऊपर से इंजेक्शन्स लगते हैं, वो इंजेक्शन भी काफ़ी भारी होते हैं, इंजेक्शन लगते हैं, दवाइयाँ चलती है, एक प्रॉपर डाइट चलती है, आपको बहुत सारी चीज़ें खाने के लिए मना कर दिया जाता है, आपको बहुत सारी चीज़ें खाने की एडवाइस दी जाती है, तो वो टाइम बहुत ज़्यादा भारी होता है। लेकिन वो टाइम भी हल्का हो जाता है जब हस्बैंड साथ में हो। बट वहाँ उनके साथ में प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो वो लगभग अपनी शादी के कुछ टाइम बाद से ही झेलना उसने शुरू कर दिया था, आज वो सब ब्लास्ट हो गया, उसका आ गया उसका सामने सब कुछ उसने ब्लास्ट कर दिया, उसका मन भर गया, उसने ब्लास्ट कर दिया। जो भी कुछ हुआ है आप सब कुछ समझ सकते हैं। उस चीज को भी एक औरत को बहुत अच्छी तरीके से समझना चाहिए कि आप खुद सोचो, आपकी लाइफ में आपकी एक मैरिड लाइफ है, उसमें अगर तीसरा बंदा, चाहे वो तीसरा बंदा कोई भी हो, तीसरा बंदा तीसरा होता है, हस्बैंड वाइफ के सामने अगर बच्चा भी आ जाए तो वो तीसरा है, हस्बैंड वाइफ के बीच में अगर बच्चा भी आ जाए वो तीसरा है, बट इंसान वहां पे एडजस्ट करता है क्योंकि बच्चा अपनी नहीं चला रहा। लेकिन अगर दोनों के बीच में कोई तीसरा आकर अपनी चला रहा है और हस्बैंड वाइफ को ना सपोर्ट करके उसको सपोर्ट कर रहा है, तो आप सोचिए क्या उस पर बीतती है। तो वो कंडीशन उस लड़की के साथ में वहां पे हो रही है, मैं किसी का यहाँ नाम नहीं लूंगी, वो कंडीशन उसके साथ में हो रही है, बहुत ही बुरी कंडीशन है। ऐसा लगता है कि जब हस्बैंड कदर ना करे ना, हस्बैंड ना समझे, या जिसके लिए औरत सब कुछ छोड़ के आ रही है, अगर वही इंसान नहीं समझ रहा है, दो प्यार के शब्द नहीं बोल रहा है, तो उस चीज में बहुत ज्यादा ज्यादा इंसान क्या दूसरा डिप्रेशन में जाएगा। ऊपर से वो कंसीव उसने कर लिया, इतनी मुसीबत के बाद में उसने कंसीव कर लिया, तो उसकी कंसीव करने के बाद भी अगर उसको सपोर्ट नहीं मिल रहा तो ये एक बहुत बड़ी बात है और ये बहुत ही गंदी बात है। जो भी उसके साथ में ये कर रहा है ना, वो बहुत गलत कर रहा है। वो इंसान तो वहां गलत है। लेकिन बात करूं मैं यार नागिन की, जो ये नागिन है जो यूट्यूब पे दूसरी नागिन बैठी हुई है, दोस्त बन के जो डस रही है सबको यहाँ बैठ के, उस नागिन की मैं बात करूंगी। हस्बैंड वाइफ के बीच में ज्यादा इसलिए नहीं बोल रही हूँ क्योंकि हम तो हमेशा यही उम्मीद करते हैं कि रिश्ते सही हो जाए, वो इंसान बदल जाए, वो इस इंसान को इस चीज की कदर हो जाए कि भाई इसके पेट में तेरा बच्चा है। तो उस चीज को सोचने सोच के हम तो यही कहेंगे, हम इसलिए ज्यादा नहीं बोलते। मैं कंचन के मामले में कभी ज्यादा इसलिए नहीं बोली क्योंकि मैं हमेशा उसको ही समझाती थी कि ठीक है कुछ भी है, वो इंसान तुझसे प्यार करता है ना, तेरी कदर करता है, वो चीज को रखो, तुम दोनों सपोर्ट करके एक दूसरे को यूट्यूब चैनल अच्छे से चलाओ, वहां पर अच्छी अच्छी वीडियोस बनाओ जिससे कि अच्छी कमाई हो और तुम दोनों उसको बैठ के आराम से यूज कर सको।
मैंने कंचन को भी हमेशा यही समझाया है और मैं यहाँ पे भी ये कहूंगी, मैं ये नहीं कहूंगी कि तुम एडजस्ट करो, क्योंकि वो एडजस्ट करने की कंडीशन में नहीं है, क्योंकि वो प्रेग्नेंट है और प्रेगनेंसी में भी अभी काफ़ी कुछ झेल रही है, वो एडजस्ट करने की उसमें नहीं है। तो एडजस्ट यहाँ पे आदमी को करना है, क्योंकि गलत यहाँ आदमी दिख रहा है। उसने साफ बोल दिया मैं बहुत प्यार करती हूँ उससे, लेकिन जब मेरी कदर नहीं हो रही, मेरे साथ में ऐसा हो रहा है तो मैं क्या करूँ। उस लड़की की चिंता भी हो रही है, पूरी रात मुझे ऐसा अजीब अजीब सा लगता रहा, या मेरे साथ में ऐसा होता है जब मैं ऐसी चीज़ें देख लेती हूँ ना न्यूज़ में या कहीं भी, मेरे दिमाग में वो चीज़ें घूमती रहती है। और डिप्रेशन और टेंशन ना बहुत बड़ा कारण होता है प्रेगनेंसी कंसीव ना करने का, बट मेरे साथ में हो जाता है, ठीक है। तो ये नागिन ने क्या किया, इसने, नागिन इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि डसती है ये, सच में डसती है। और जो इसने कल हरकत की है ना वो तो बहुत ही गंदी थी। इसके पता है मुझे कैसी है ये, पता है मुझे कि क्या करती है ये लोगों के साथ में, ये अपना बना के डसने वाली औरत है। इसका मानना यह है कि दुनिया में जितनी भी औरतें हैं सबको प्रमोट इसने किया है, जितनी भी इसको दोस्त कहती है सबको प्रमोट इसने किया है, सबका भला इसने किया है, इसने किसी से कभी कोई बेनिफिट ही नहीं लिया, इसने कभी किसी से कोई स्पॉन्सर नहीं मांगा, इसने कभी किसी से यूं नहीं कहा कि मेरा चैनल डाउन जा रहा है तो वीडियो शेयर कर दे, इसने कुछ नहीं कहा। इसका मानना यह है, जब बाकी असली सबको पता है कि कौन कैसा कर रहा है कैसा नहीं कर रहा है। तो इस औरत ने क्या कहा करा, जब लक्ष्मी लाइव आई तो ये फट लाइव आ गई, लाइव में आराम से बैठ के गपशप मार रही है, हंस रही है वहां पे, बेशर्म औरत। मतलब इसके चेहरे से आप देख सकते थे कि इसको कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ वहां पे टॉपिक बनाने के लिए आई है, वहां पे सिर्फ एक बखेड़ा खड़ा करने आई है। ये बोल रही है कि उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था कि यूट्यूब पे आके सब कुछ बता रही है। अरे धत, तू बोल रही है ये, तू जिसने अपनी सांस नहीं छोड़ी, ससुर नहीं छोड़ा, पति नहीं छोड़ा, देवर नहीं छोड़ा, अपना भाई नहीं छोड़ा, अपनी माँ नहीं छोड़ी, अपना बाप नहीं छोड़ा, वो औरत दूसरों को कह रही है कि क्यों अपनी पर्सनल बातें शेयर कर रही है। हट बेहया औरत। मतलब इस औरत पे इतना ज्यादा गुस्सा आ रहा है ना, आप इसकी हरकतें कल वाली देखते ना, वो इतनी परेशान लड़की, वो लाइव में बैठी हुई है, बातें कर रही है, और ये वहां पे भी जाके उसको बदतमीजी कर रही है उसके साथ में, बेवकूफ औरत। जब वहां पर सारे लोग इसके सर पे चढ़े ना और इसको ब्लॉक किया गया, जब ये भागी, बाद में ये सबूत डाल रही है कि देखो देखो मैंने कॉल की थी, वहां इसने व्हाट्सएप पे कॉल की थी। अगर कॉल किसी का बिजी हो या व्हाट्सएप बंद हो या नेट बंद हो तो उस कॉल का पता नहीं चलता, कई बार मिस कॉल तक का भी पता नहीं चलता। और मैं तो इस पर इतना भी यकीन नहीं करती ना, इतना भी यकीन नहीं करती कि इसने उस वक्त में कॉल किसी और को की होगी, पर वहां पर इसने उसका नाम चेंज करके इसका नाम डाल दिया होगा। इसका कुछ भरोसा नहीं है भैया, बहुत शातिर औरत है ये, जिससे कि वहां इसका लक्ष्मी का नाम शो हो रहा है। ये बहुत अगली चीज है।
इसने क्या किया, वहां पे बैठ के पहले तो प्रवचन दे रही है कि नहीं करना चाहिए था, मुझे एक साल से ये बातें पता थी, मैंने कभी जिक्र नहीं करा। कुछ टाइम पहले तूने लाइव की थी, लक्ष्मी अपनी लाइफ में खुश नहीं है ये वो है, जब कहाँ थी तू, जब तुझे समझाया नहीं जा रहा था उससे कि क्या मैंने लाइव करी, जब तो तू लाइव करने बैठ गई क्योंकि तुझे व्यूज आ रहे थे। उसके बाद में ये कहती है कि इस मुझे एक साल से पता थी, तूने खुद अपने मुंह से कंचन को ये बात बताई, क्यों बताई, तू कौन थी? यानी तूने कंचन को नहीं, तुमने बहुत लोगों को ये बात बताई है। और इस वक्त ही लक्ष्मी से कहा था कि भाई संभल के रहो, लेकिन इसको लगा कि नहीं ये तो मेरी फ्रेंड है, ये सही है। वो बहुत गलत थी उस टाइम भी। अगर इसने ये बात बोल ली है, खुद बोलती है कि उसने क्यों करा क्यों करा, चलो भाई उसकी लाइफ में अगर सही भी होने लग जाए उसकी तो लाइफ हाइड हो जाएगी, वो तो उनको कर देगी। तूने जो बोला है कि मुझे एक साल से पता था, तूने क्या किया, तूने तो उसकी लाइफ में वहां भी प्रॉब्लम क्रिएट कर दी ना कि इसको एक साल से पता था, यानी तू अपनी पर्सनल लाइफ शेयर कर दी किसी और के साथ में। ऊपर से बोलती मैंने फोन किया मैंने फोन किया। इसने याद है स्नैपी गर्ल सपना को भी, वो भी तो उसका फोन वाला जो था वो भी हुआ था, याद है? मैंने सपना से बात की, मैंने क्या कहा, क्या बात हुई सपना से। इतनी झूठी औरत है, इतनी झूठी औरत है। अरे किसी का साथ नहीं दे सकती ना तो कम से कम उस इंसान को नीचे मत गिरा उस टाइम पे जब वो बहुत ज्यादा परेशान है। कंचन परसों अपनी लाइफ में रो रही थी, बहुत ज्यादा रो रही थी, क्योंकि उसके मकान मालिक ने उसके साथ में सही बिहेव नहीं किया, उसका पैसा रख लिया, बहुत ज्यादा रो रही थी। जिस इंसान का को सौ रुपए की भी दिक्कत होती है ना और उसके वो सौ रुपए भी खो जाए, उसको बहुत तकलीफ होती है। ये बहुत ज्यादा खुश थी उस वक्त में। उस वक्त में इसने क्या किया, उसका भी फायदा उठा के वीडियोस बनानी शुरू कर दी। और ये कल भी बहुत खुश थी। अब अब भी ये बोल रही हो कि ना मेरी हाय लगी है, मेरी बद्दुआ लगी है। और जो बोलते हैं ना कि वो एक विडो है, उसकी बद्दुआ ना लो। आपको मैं बता दूं, पहले क्या होता था, पहले ये बोला जाता था पहले के टाइम में, मैं ऐसे नहीं कह रही कि मैं इन चीज़ों को सपोर्ट करती हूँ, लेकिन जो सच्चाई है वो मैं बता रही हूँ। पहले के टाइम पे जो साधु संत होते थे या फिर ये ऐसे लोग होते थे या कोई विडो होती थी, इनकी एक अलग लाइफ सेट कर दी जाती थी, इनको एक अलग लाइफ जीनी होती थी। ये बिल्कुल मतलब जो विडो होती थी ना वो भी एक जिस तरह ब्रह्मचारी हो या फिर जो साधु संत हो उनकी तरह जीवन व्यतीत करती थी। बहुत अच्छा कंपैरिजन किया है मैंने, मैंने कुछ गलत नहीं बोला। उनकी तरह जीवन व्यतीत करती थी तो उसको एक पवित्र आत्मा बोला जाता था कि बहुत पवित्र आत्मा है, ठीक है, बहुत पवित्र आत्मा है। तो उस पवित्र आत्मा का अगर आप दिल दुखाते हो ना, तो अगर उसके मुंह मुंह से कुछ निकल जाए, जैसे साधु संत के मुंह से पहले निकल जाता था तो बोलते थे कि सच्चा हो जाता था, अगर वो भगवान को भी बददुआ देता था तो वो भी पूरी हो जाती थी, श्राप देता था, इस तरीके से वो माना जाता था। लेकिन ये पहले की बात थी क्योंकि औरत का मन पवित्र होता था। अरे यार इसका तो मन ही काला है, वीडियो हो गई तो क्या भगवान बन गई या फिर सही बन गई? नहीं ना। वो तो बात छोड़ दो कि वो पहले कैसे रहती थी, कैसे रहती थी या नहीं रहती थी। इसको तो दूसरे की लाइफ में इंटरफेयर करने से ही मतलब नहीं है, इसको तो दूसरों की खुशी में ही दुख होने से मतलब नहीं है। तो मिनट मिनट में रोती है बैठ के दूसरों की खुशी पे, इस औरत का लगेगा। और आप आप क्या चीज इसको सपोर्ट कर रहे हो कि अगर ये गंदा बोले, किसी के लिए गलत बोले तो वो चीज पूरी हो जाए, इस चीज के लिए सपोर्ट कर रहे हो? जिससे बैठ के हा हुल्ला करेगी। इसकी जो हंसी होती है ना, इसकी जो मुस्कान भी होती है, कम कई बार तो ऐसा लगता है जैसे रावण के कई शेर होते हैं ना, वो सिर्फ बैठ के हंस रहे हो वहां पे। सच में ये औरत बहुत ही बेहुदा औरत है। ना इसे बच्चे पालने की तमीज है, ना इसे सोशल या लोगों में रहने की तमीज है, ना इसे लोगों का पता है कि क्या होता है ज़िंदगी में क्या नहीं होता। इसको सिर्फ एक चीज़ आती है, ये अपने दो पैसे कमा रही है, उसको मेहनत नहीं, उसको कहेंगे गंदी पब्लिसिटी, गंदी वीडियोस और गंदी जो है लोगों को उल्टा सीधा बो, बोल के बरगला के कुछ लोगों को। ये पैसे कमा रही है, उस चीज को इसने अपना जो है पेशा बना लिया है। लोन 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 ये जो करती है ना, वो सिर्फ कंटेंट के लिए करती है और खुद इसके मुंह से कई बार निकल चुका है। तो बेहुदा औरत, उसको बख्श दे। जैसे कंचन के लिए मैं हमेशा कहती थी कि उसको बख्श दे, कंचन को, उसको जीने दे, ऐसे ही इसके लिए कह रही हूँ अभी, जीने दे, क्योंकि जो इंसान परेशान है ना अपनी लाइफ में, और उस परेशान इंसान को कोई परेशान करता है ना, तो उससे गिरा हुआ इंसान कोई नहीं होता। आप भी अगर इसकी वीडियो कुछ इसके बारे में आई ना, इससे मिलते जुलते टॉपिक लाएगी ज़रूर, क्योंकि बेशर्म है, तो समझ जाना ये बहुत गिरी हुई औरत है। और लक्ष्मी, आपसे भी मैं यही कहना चाहूँगी, आपने इसका रूप देख लिया ना, इसका साथ कभी मत लेना किसी भी चीज़ में, आपको कितनी भी ज़रूरत पड़े। बहुत बड़ी नागिन है, डसेगी घर तो बर्बाद कर ही देगी, साथ में आपको भी नहीं छोड़ेगी। और फिलहाल मैं ये कहूँगी, अपने बच्चे की केयर करो, अपने बारे में सोचो और अच्छी तरीके से खाओ पियो, दवाई लो। मैं ये नहीं कह रही कि टेंशन मत लो, क्योंकि टेंशन हो जाती है, बट शांत म्यूज़िक सुनो और भगवान में ध्यान लगाओ। लाइफ में भगवान ने चाहा तो सब कुछ सही हो जाएगा, और अगर नहीं होता तो उस चीज़ को भी झेलने के लिए तैयार रहो। बट फिलहाल कॉन्सेंट्रेट बच्चे पे करो और बच्चे पे ध्यान दो, क्योंकि वो ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.